एक अच्छा RO water purifier लेने से पहले आपके दिमाग में सिर्फ दो चीज़ें होनी चाहिए। पहली कि वो ro purifier जो आप खरीद रहे हैं उसके अंदर जो filter लगे हैं वो किस क्वालिटी के हैं, क्या वो बहुत अच्छे से पानी को filter करके आपको बिल्कुल साफ पानी दे पाएंगे कि नहीं। और दूसरी चीज कि जब ये filter खराब होंगे तो आपके ऊपर कितना खर्चा आने वाला है, यानी आपको कितने की एएमसी पड़ेगी या फिर आपको filter की कॉस्ट क्या पे करनी पड़ेगी। और यही दोनों बातों पे फोकस करते हुए मैंने इस Water Purifier को टेस्ट किया एंड I think 2023 के अंदर ये Best Water Purifier है जो आप खरीद सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर एक बार खरीदने के बाद आपकी कॉस्ट है जीरो। मेरा नाम है Vineet Malhotra और मैं आपको रिव्यू करके बताऊंगा urban Company के नए M2 Water Purifier को। और ये ट्रू व्यू आपने पूरी दुनिया में और कोई नहीं देखा होगा, that's my guarantee. सबसे पहले आपको एक बात बिल्कुल क्लियर कर दूं, क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस भी हैं और मेरा फर्ज भी है कि अपने दोस्तों यानी अपनी ऑडियंस को ये बात क्लियरली बताना कि इस Water Purifier को urban Company के M2 को मैंने खुद खरीदा है, मुझे ब्रांड ने नहीं भेजा इस वीडियो को बनाने के लिए, ना ही मुझे किसी ने पैसे दिए हैं इस वीडियो को बना के आपको दिखाने के लिए। ये मेरा प्रोफेशन है, मैं अलग अलग टाइप के वाटर प्योरीफायर्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक गुड्स और अप्लायंसेस को खरीदता हूं, उन्हें ट्रू व्यू करता हूं, उन्हें कंपेयर करके आपको बताता हूं। मेरा पर्पस इस Water Purifier को आपको दिखाने का ये है कि आप जो Maintenance कॉस्ट बार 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 देते हैं filter के खराब होने पे, वो किस तरह से बच सकती है। एंड यस, ये एक रेंटल मॉडल पे आने वाला Water Purifier नहीं है, आपको कोई रेंट नहीं देना। अब एक बार Water Purifier खरीदा एंड दैट्स अबाउट इट. अब ये कैसे होगा यही तो बताना है इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले आपको थोड़ी सी लुक्स के बारे में इसके बताता हूं कि Water Purifier की जो लुक्स होती हैं उससे बिल्कुल हट के ये बहुत ही ज़्यादा स्लीक और अल्ट्रा मॉडर्न Water Purifier दिखता है। और इसके फ्रंट पे ही आपको टच कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे वाटर डिस्पेंशन के लिए। इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत स्टर्डी और सॉलिड है और ये प्लास्टिक का बना है जो कि फूड ग्रेड प्लास्टिक है। और ये Water Purifier RO, UV, UF, copper, minerals और एक टेस्ट एनहेंसर के साथ भी आता है। और ये टोटल बनती है 10 स्टेज फिल्ट्रेशन टेक्नोलॉजी जो आपको इस RO Water Purifier के अंदर देखने को मिलेगी। मतलब Urban Company ने सोचा कि सारे filter डाल दो और कोई भी कमी ना छोड़ो, and it is a good thing. But the best part is कि filter की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। It can filter up to 20 litres of water every hour और ये एक बहुत शानदार चीज़ है। पर्टिकुलरली इसकी जो मिनरल्स वाली अटैचमेंट है उसके अंदर आपको एल्कलाइन और एसेंशियल मिनरल्स का एडिशन मिलेगा।
And copper की भी एक अटैचमेंट आपको देखने को मिलेगी जिससे आप कॉपर रिच पानी पी पाएंगे। Overall it has approximately 10 stage filtration, जिसमें R O, U V, U F और कॉपर, इसके साथ मिनरल अटैचमेंट, इन सब के साथ आपको जो पानी मिलता है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मिलता है। Because जहां पे मैंने इसे इंस्टॉल किया है यानी अपने ऑफिस में, वहां पे पानी का टीडीएस है 1500 के आसपास। ये इतना ज़्यादा टीडीएस वाटर है कि इसके अंदर बहुत सारे हार्मफुल मेटल्स ऑलरेडी पानी के अंदर होते हैं और उसे बहुत अच्छे से ये filter आउट करके अप्रॉक्सीमेटली 10% टीडीएस पे ले आता है, which is very close to 100 TDS water, and that is the best water to have, क्योंकि आपको ना सिर्फ बिल्कुल सही टीडीएस का पानी मिलता है पीने के लिए, उस पानी का टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। आपको एक और जो एडिशनल चीज़ इसके अंदर मिलती है, यानी urban company के M2 native के अंदर मिलती है, वो है self cleaning of the filters. जब ये ऑपरेशनल नहीं होगा, यानी जब आप इसे यूज़ नहीं कर रहे होंगे, तो अपने आप फिल्टर्स ऑटोमेटिकली सेल्फ क्लीन होंगे और उसमें से जो डर्ट है वो अपने आप निकल जाएगी। And you know this is a very very good part. I forgot to tell you कि इसके अंदर आपको 8 लीटर की वाटर स्टोरेज कैपेसिटी भी मिलती है, यानी आप जो भी इससे पानी filter करेंगे वो 8 लीटर की स्टोरेज है इसके अंदर और आप उसे कभी भी डिस्पेंस कर सकते हैं। डिस्पेंशन के लिए भी आपको 3 तरीके के मोड्स दिए गए हैं। One is for a glass. इस बटन से आपको सिर्फ एक ग्लास के आसपास ही पानी मिलेगा and it is good. Water wastage is really really bad और आप सभी को इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना चाहिए। Another mode is the bottle mode. आप बॉटल रखिए 1 लीटर की और उसके अंदर उतना ही पानी निकलेगा। अगेन वाटर वेस्टेज यहाँ पे नहीं होती, which is a very very good thing. But तीसरा मोड है free flow. If you want कि यार किसी बर्तन में पानी भरना है और आपको चाय बनानी है, जैसे मैं करता हूँ, तो उसके अंदर भी ये मोड बहुत काम में आता है, because you know आप जितना मर्जी पानी लें और उसके बाद आप उसे ऑफ कर दें। So in practical way it is a very very good and a very smart kind of water purifier. Smart से बोला तो ऐप भी होनी चाहिए, है वो भी है। मतलब आप जब urban company की ऐप डाउनलोड करेंगे और अपने इस Water Purifier को उसके अंदर इंटीग्रेट करेंगे तो आप ये देख पाएंगे कि आपने कितना पानी इससे डिस्पेंस किया। Nobody is tracking you, nobody is keeping a record, क्योंकि आप इस पे कोई रेंट नहीं दे रहे हैं। आपको ये बार बार इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे रेंटल मॉडल्स आज की डेट में अवेलेबल हैं और मैंने उन्हें रिव्यू भी किया है। एक और चीज जो मैंने नोटिस करी M2 native के अंदर, वो ये है कि मेरे पानी को यानी 1500 TDS water को तो इसने बहुत अच्छे से प्योरीफाई कर दिया, but it has the capability of purifying up to 2000 ppm water. यानी आपके घर का पानी अगर 2000 TDS तक कभी आ रहा है तो भी ये बहुत आराम से उसे प्योरीफाई कर देगा। And that is all because of the filters. Filters बहुत अच्छी क्वालिटी के लिए गए हैं, पर्टिकुलरली दी membrane. Membrane बहुत अच्छी क्वालिटी का है और बहुत लंबे टाइम तक चलेगा।
इससे एक चीज कनेक्टेड है कि आप जब ये membrane खराब हो जाएगा तो आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे उस membrane को बदलवाने के लिए। And that is where M2 shines like a star, because आपको कोई पैसा नहीं देना अप टू 2 इयर्स, चाहे कितनी बार भी कोई भी filter खराब हो जाए। आपको urban Company के इस purifier को खरीदने के बाद 2 साल की अनकंडीशनल वारंटी मिलती है, यानी कितनी बार भी कोई भी filter खराब हो जाए आपको एक भी पैसा नहीं देना, आपको सिर्फ उन्हें कॉल करना है, वो आएंगे, filter अगर खराब है उसे चेंज करेंगे, चाहे सारे filter खराब हैं सबको चेंज करेंगे, चाहे साल में 3 बार खराब होते हैं वो 3 बार चेंज करेंगे, 2 साल में 10 बार खराब होंगे तो वो भी चेंज करेंगे। And that I think has to be applauded. ये एक बहुत बढ़िया चीज है, आपको किसी भी ब्रांड में ये चीज कभी भी देखने को नहीं मिली किसी भी टाइप के purifier में। ये एक बार फिर से बता रहा हूं कि रेंटल मॉडल नहीं है, आपने इसे खरीदा और उसके बाद ये आपका हो गया और उसके बाद आपको 2 साल की अनकंडीशनल वारंटी मिल रही है, जितना मर्जी आप इसे यूज करें आपको वाटर प्योरीफाइड ही मिलेगा, आपको कभी भी filter की कॉस्ट नहीं पे करनी 2 साल तक। Now that is a very good thing. But 2 साल के बाद क्या? 2 साल के बाद आपको एक बार फिर से यही 2 साल की अनकंडीशनल वारंटी एक बार खरीदनी पड़ेगी 4500 रुपीस में। And that I think is a fantastic thing. मैं 2 साल के लिए इस purifier को खरीदता हूं जीरो Maintenance कॉस्ट पे। 2 साल के बाद मैं फिर से ये एक पैकेज लेता हूं you know unconditional warranty का 4500 रुपीस में। नाउ ये चीज होती है पीस ऑफ माइंड। आप कम से कम अश्योर्ड हैं, आपके अंदर एक पीस ऑफ माइंड है कि यार मेरा water purifier ना जितना मर्जी पानी डिस्पेंस करो, एक बिल्कुल साफ पानी देगा, दूसरा आपको कोई एएमसी, कोई filter की कॉस्ट कभी नहीं देनी। नाउ ये चीज एक्चुअली में मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस देती है किसी भी प्रोडक्ट को रेकमेंड करने के लिए, क्योंकि हम लोग प्रोडक्ट की कॉस्ट में नहीं, हम प्रोडक्ट की Maintenance कॉस्ट में लूटे जाते हैं और यहाँ पे ये चीज़ नहीं हो रही है। And that is why this I think is a perfect water purifier I could recommend. मैंने एक्साइटमेंट में आपको बहुत सारी चीज़ें बता दी, लेकिन अभी तक आपको ये नहीं बताया कि ये water purifier कॉस्ट कितना करता है। Urban Company का M2 Native आपको 18,000 रुपीज़ के आसपास कॉस्ट करेगा and it is I think a fantastic price, क्योंकि आपको कॉपर रिच RO मिल रहा है, आपको RO, UV, UF सभी टाइप के 10 स्टेज फिल्ट्रेशन मिल रही हैं। और अगर आपका बजट 18,000 रुपीज़ नहीं है तो आप Urban Company के ही Native m1 को ले सकते हैं, जो कि 14,000 रुपीज़ का कॉस्ट करता है इस समय, और उसके अंदर आपको 10 स्टेज की जगह 9 स्टेज प्यूरिफिकेशन मिलेगी, लेकिन वारंटी वही अनकंडीशनल 2 इयर्स की, एंड that is fantastic.
और 18,000 रुपीस के अंदर आपको ये बिल्कुल नहीं भूलना है कि आपको दो साल तक कोई Maintenance कॉस्ट नहीं भरनी है। Now that is the best part according to me. But क्या इस Water Purifier में कोई Pros and cons कुछ नहीं है? मैंने आपको इतने सारे प्रोज बताए, एक छोटा सा कॉन है वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। ये Water Purifier इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, आपको ऐप की इंटीग्रेशन मिलती है, सब कुछ है, लेकिन जब बिजली नहीं होगी तो ये काम नहीं करेगा। Now that is a very small con for some people, लेकिन मेरे हिसाब से इस कॉन को आप बहुत ईजिली ओवरलुक कर सकते हैं। आपको इसके अंदर स्टोरेज मिलती है, आप इससे पानी भर के रख सकते हैं, आप बॉटल्स भर के रखते हैं, हम सभी रखते हैं। और अगर लाइट आधे एक घंटे के लिए जा रही है और उसमें पानी नहीं निकल रहा है, then हम शायद इस you know cone को पूरी तरह इग्नोर या ओवरलुक कर सकते हैं, because the best part about this water purifier is the kind of filters it has. और वही filter की कॉस्ट आपको नहीं देनी है जितनी बार भी आप इसे चेंज कराएंगे दो साल में। ये कॉस्ट मेरे हिसाब से, क्योंकि मेरे घर में, मेरे ऑफिस में दूसरे वाटर प्यूरिफायर्स लगे हैं, ये तो अभी लॉन्च हुआ है, it's a new launch. और ये सिर्फ कहने के लिए ही अच्छे फिल्टर्स नहीं हैं। Urban Company के native M two R O purifier को F D A, I S I, I S O और आर ओ एच एस से सर्टिफिकेशन मिली है, यानी ये फिल्टर्स सच में बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के फिल्टर्स हैं। तीन से चार महीने में ख़राब होते हैं। I am telling you कि फिफ्टीन हंड्रेड का टी डी एस आता है मेरे घर के पानी का और ऑफिस के पानी का। उसके अंदर हर तीन चार महीने में मैं पाँच पाँच हज़ार रुपये पे करता हूँ, और मैंने ये बहुत ओपनली अपनी लाइव स्ट्रीम्स में भी बताया है। और ये पाँच पाँच हज़ार कॉस्ट अगर मैं एक साल में let's say तीन बार भी चेंज करता हूँ, दो साल में छः बार हुई, then imagine the kind of cost I am saving from this water purifier. I think ये बहुत बढ़िया चीज़ है और मैं इस बहुत छोटे से कॉन को पूरी तरह ओवरलुक करते हुए आपको ये कह सकता हूँ the filter quality are amazing. आपको टेन स्टेज फिल्ट्रेशन मिलती है, which I think is a brilliant part of this water purifier. आपको इसके अंदर ऐप मिलती है जिससे आप ये रियल टाइम ट्रैकिंग कर सकते हैं कि आपने कितना पानी यूज किया, उस filter की लाइफ क्या है एंड एवरीथिंग। आप सर्विस बुक कर सकते हैं। There are so many possibilities in the app and Urban Company एक बहुत फेमस कंपनी है एंड आप उससे बहुत सारी सर्विसेज भी लेते हैं। And this is I think a brilliant water purifier which is smart, which is good looking. आप इससे अलग अलग तरीके से, अ, वाटर को डिस्पेंस कर सकते हैं। What else should I say? इसके लिंक्स आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, वो मेरे अफिलिएट लिंक्स हैं और प्लीज़ उसे यूज़ करके इस चैनल की मदद करिएगा, क्योंकि ऐसे प्रोडक्ट्स को ढूंढने के लिए हमें दस और प्रोडक्ट्स खरीदने पड़ते हैं। उसके बाद मैं ये कह पाता हूं कि Urban Company का ये R O water purifier is the best water purifier 2023 के अंदर जो मैंने आज तक रिव्यू करा होगा। And why am I saying this? Because of the maintenance cost. मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं कि हम प्रोडक्ट की कॉस्ट से नहीं, हम Maintenance कॉस्ट से मारे जाते हैं और वो इसमें बहुत ज़्यादा सेव हो रही है। And that is why I think it is the best water purifier that one can buy. कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में। और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं इस Water Purifier के बारे में तो लिखिए, मैं आपको जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। और मैं आपको मिलता हूं अपने अगले ट्रू व्यू या एक ट्रू व्यू कंपैरिजन में बहुत ही जल्दी। Thank you very very much.